आम खाकर भी कम हो सकता है वजन बस जान ले खाने का सही तरीका हेलो फ्रेंस कैसे हैं आप सब आई होग आप सब अच्छे होंगे विल्कम बैक तो माई चानल होमे टिप्स गर्मियों में आम खाना लगबग हर किसी को पसंद होता है स्वादिश्ट लगने के साथ ही आम में कई तरह के पोशन तत्व पाये जाते हैं अक्सर लोगों को लगता है कि आम खाने से वजन बढ़ता है ऐसे में आम को सही समय और सही तरीके से खाना काफी जरूरी है इस समय मार्किट में अलग-अलग किस्मों के आम बिक रहे हैं आम को फलकों का राजा माना जाता है क्योंकि स्वाद में अच्छा होने के साथ यह सीहत के लिए भी काफी फायदेमन होता है अक्सर आम को लेकर लोगों को लगता है कि इसे खाने से तेजी से वजन बढ़ता है लेकिन ऐसा बिलकुल गलत है अगर आप आम का सेवन सही समय पर और सही तरीके से करें तो इससे वजन बढ़ने से रोका जा सकता है आम में सभी जरूरी विटामिन और मिनरल्स होते हैं ये बलड शुगर कंट्रोल करने में भी फायदेमन होता है आम में प्रोटीन, काफ, शुगर, फाइबर, विटामिन C, फोलेट, विटामिन A और विटामिन E के साथ-साथ कैलशियम, जिंक, आइरन और मेगनीशियम होता है आईए जानते हैं वजन करने के लिए कैसे करें आम का सेवन आम माइक्रो नूट्रियंट्स और फाइबर से भरपूर होता है अगर आप वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो इन्हें खा सकते हैं लेकिन कोशिश करें इस इनका सेवन सीमित मातरा में ही करें आम का सेवन अधिक मातरा में करने से सेहत पर काफी बुरा असर पड़ता है खाने के बाद ना खाएं आम का सेवन कभी भी खाने के बाद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके शरीर में ज़्यादा कैलोरीज आ जाती है हमेशा आम का सेवन दुपहर के वक्त करें आप चाहें तो स्नैक्स के रूप में भी आम का सेवन कर सकते हैं स्नैक्स के तौर पर खाएं अगर आप स्नैक्स के तोर पर एक कटोरी आम का सेवन करते हैं तो यह आपकी सेहत के लिए काफी फायदेमन साबित हो सकता है आम में भरपूर मात्रा में डाइटरी फाइबर मौजूद होते हैं इसके अलावा आम एनरजी बूस्टर की तरह भी काम करता है आम का सेवन की वर्काउट फूड के तोर पर करना काफी अच्छा माना गया है आम का जूस या मैंगो शेक बनाने की बज़ाए आप आम को नॉर्मल तरीके से खाएं जूस बनाने के चकर में आम के सारे फाइबर्स खतम हो जाते हैं आपको इंफोमेशन अच्छी लगी होगी